हेलो बच्चों, हम फिर आ गए हैं आज पार्ट फोर के साथ। जो लोग नए स्टूडेंट्स हैं या नए वीडियोस को देख रहे हैं, उनसे एक रिक्वेस्ट है कि वो अच्छे तरीके से वीडियो को देखें, समझ जाएं और अपने लक्ष्य को पूरा कर लें। बस और कुछ नहीं कहूँगा मैं, ठीक है। ये जो वीडियो है वो हम लोग क्या किए हैं, जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है ना, उसमें क्लास नाइन्थ का एक एंट्रेंस टेस्ट होता है, ठीक है। उर्दू में भी होता है, हिंदी में भी होता है, इंग्लिश में भी होता है। तो सीबीएसई बोर्ड से या फिर उर्दू के जो NCERT बुक्स होते हैं उनसे पूछे जाते हैं सवाल, ठीक है। तो उसी एंट्रेंस टेस्ट में एक उर्दू सब्जेक्ट भी पूछा जाता है, ठीक है। उसी उर्दू सब्जेक्ट का हम लोग preparation करा रहे हैं। पार्ट फोर वीडियो है, तीन वीडियोस ऑलरेडी अपलोडेड हैं, प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा आप और उन सारे वीडियोस को देखिए। हम गारंटी लेते हैं कि आपका amu में उर्दू में कोनो दिक्कत नहीं होगा, कोनो एकदम बाहुबली बन के जाइएगा एग्जाम देने के लिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो पहला सवाल दिया हुआ है हमारा, फाइल कौन सा है। चार ऑप्शन है हमारे पास। पहला है वाज, दूसरा बी है वाजी, तीसरा है वाइज और डी है वाइजीन, ठीक है। तो ये वाज का मतलब होता है नसीहत, ठीक है, और वाजी ये एक मुहमल लफ्ज़ दे दिया गया है। और वाइज का मतलब होता है नसीहत करने वाला। तो किसी भी काम को करने वाला ही फ़ाइल होता है। जैसे खाना, वो खाना खा रहा है तो खाना फेल हो गया, ठीक है, लेकिन जिस खाने को जो खा रहा है वो खाने वाला फ़ाइल है, ठीक है। तो कोई भी काम करने वाला फ़ाइल होता है, वही बताना है हमें। तो वाइज का मीनिंग होता है नसीहत करने वाला, हम जैसे बच्चों को समझाने वाला, तो वाइज इसमें फ़ाइल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये काम को कर रहा है और जो काम को करता है ना वह फ़ाइल हो जाता है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है, ज़र्रा किसका वाहिद है, ठीक है। ऑप्शन ए है ज़र्रे, बी है ज़र्रात, और सी है ज़ुर्रियात और डी है अज़रा। तो ऑप्शन बी सही रहेगा, क्योंकि ज़र्रा का जो जमा होता है वो ज़र्रात होता है। क्वेश्चन पूछ दे अगर कि ज़र्रात का वाहिद क्या है तो ये ज़र्रा ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। और अगर ज़र्रा पूछ रहा है तो इसका जमा बताना है तो ज़र्रात हो जाएगा। ऑप्शन बी पर टिक लगा लीजिएगा, यही ऑप्शन सही होगा। तीसरा सवाल है, फसाना आज़ाद किसका नाविल है, ठीक है। एक नाविल है फसाना आज़ाद नाम करके, उसको नाविल को किसने लिखा है।
तो ऑप्शन ए है अब्दुल हलीम शरर, और बी है मिर्ज़ा हादी रुसुआ, और सी है प्रेमचंद, और डी है रतननाथ सरशार। तो ये आपके बुक में भी दिया हुआ है। जो लोग खाली डिंग डांग मारते रहते हैं और बुक को बारीकी से नहीं पढ़ते हैं उनको कुछ हासिल नहीं होगा। अगर आपको amu में निकालना है, उर्दू में पूरा सक्षम रहना है, तो आप bymsclass99 से जुड़िए। हम उर्दू में कोनो दिक्कत आपको नहीं होने देंगे। उर्दू के क्वेश्चन को एकदम उठा के पटक दीजिएगा आप, ठीक है। तो ऑप्शन डी आप टिक लगाइए और आंख बंद करके चलते चलिए। ये क्वेश्चन देख लीजिएगा। और 8 क्लास का जो apni zaban बुक हमने पढ़ा दिया है प्ले लिस्ट में, उसको एक मरतबा सुन लीजिएगा, कोनो दिक्कत नहीं होगा आपको, ठीक है। तो रतननाथ सरशार जो ऑप्शन डी है ये सही होगा। चौथा सवाल है हमारा, सर सैयद अहमद खां कहाँ के रहने वाले थे? यानी जिस यूनिवर्सिटी में आप एग्जाम देने जा रहे हैं उस यूनिवर्सिटी के मालिक यही सर सैयद अहमद खां हैं। इन्होंने ही उस यूनिवर्सिटी को बनवाया है और उसको आगाज़ किया है उसका। ऑप्शन ए है मुरादाबाद, और बी है दिल्ली, दिल्ली लिखिएगा आप, दिल्ली नहीं, लेकिन ऑप्शन में ऐसे भी दिया रहेगा। सी है आगरा और डी है अलीगढ़। तो देखिए अलीगढ़ में उनकी वफ़ात हुई थी, यानी वो मर गए थे अलीगढ़ में, लेकिन जब पैदा हुए थे तो दिल्ली में ही हुए थे। तो ऑप्शन बी हमारा सही होगा। आगरा में ताजमहल है, ठीक है, ये सर सैयद अहमद खां के आगरा से कोनो ताल्लुक नहीं है। दिल्ली में उनकी पैदाइश हुई और अलीगढ़ में उनकी मौत हुई। ये दोनों बात आप याद रखिएगा, ठीक है। पांचवा सवाल है हमारा, अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी में जेल में से कौन सा वाक़या रूनुमा हुआ था? यानी अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी हिजरी जब चल रहा था तो उस समय एक वाक़या बहुत प्रसिद्ध था। जैसे आजकल के दौर में यूपी का वाक़या बहुत प्रसिद्ध है, कोरोना वायरस का वाक़या बहुत प्रसिद्ध है, कि नहीं कह दीजिएगा तो लोग बता देगा हाँ कोरोना चल रहा है, ठीक है। उसी समय वो पीछे अठारह सौ सत्तावन में भी एक ऐसा वाक़या चल रहा था कि उस ज़माना में बकरी से भी आप पूछ देते हैं कि बकरी बताओ क्या चल रहा है अभी, तो वो भी बता देता कौन सा वाक़या हो रहा है। तो उसी वाक़या को हमें बताना है। जैसे आजकल अगर मुर्गी से भी आप पूछ लीजिए कि अभी क्या हो रहा है देश में, तो खाली कहेगा कोरोना हो रहा है, कोरोना हो रहा है, ठीक है। तो उस समय जो बकरी सब बता देता था वो वाक़या बताना है हमें इतिहास में। ये भी कोरोना वाला बात देखिएगा इतिहास में ही लिखाएगा, ठीक है। तो आप वो वाक़या बताना है। तो हिंदुस्तान आज़ाद हुआ, ऑप्शन बी है आज़ादी की पहली जंग हुई, सी है पहली आलमी जंग हुई और डी है दूसरी जंग अजीम हुई। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, आज़ादी की पहली जंग अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी में हुई थी।
अब छठा सवाल है हमारा, कसूर का फाइल का होगा। अब फाइल हमने आपको अभी ना ऊपर बताया, तो कसूर का होता है गलती, और गलती करने वाला आपका फाइल हो जाएगा, ठीक है। और गलती करने वाले को कासिर कहते हैं उर्दू में। कसूर फेल हो गया, कसूर का मतलब हो गया गलती करना, ठीक है, लेकिन कासिर का मतलब हो गया गलती करने वाला। अब मकसूद मतलब हो गया कि जिस गलती को किया गया है, ठीक है, तो मकसूद फाइल हो गया, कासिर सॉरी मकसूद मफूल हो गया, आ, कासिर आपका फाइल हो गया, आ, कसूर आपका फेल हो गया। तो कसूर का जो फाइल कासिर होगा, जो कि ऑप्शन बी है, और यही सही होगा। सातवां सवाल है हमारा, नज़्म खाको वतन के शायर कौन है? खाको वतन नाम करके एक नज़्म है, उसके शायर का नाम बताना है हमें। ऑप्शन ए है इस्माइल मेरठी। इस्माइल मेरठी तो चीनी की तरह छिटा गए हैं चैप्टर्स में, तो इस्माइल मेरठी हर जगह मत लिख दीजिएगा। बी है जानिसार अख्तर, सी है मौलाना हाली और डी है मिर्ज़ा गालिब। तो ये सब जो है इन्होंने इस वतन को नहीं लिखा था, इस नज़म को, बल्कि जानिसार अख्तर सिरानी ने ही खाके वतन खाको वतन नज़म को लिखा था। तो ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। इस सब को नोट करते चलिएगा और जाने से एक दो दिन पहले दो तीन मरतबा पढ़ लीजिएगा, पूरा पक्का है कि आपका निकल जाएगा उर्दू में, उर्दू सब्जेक्ट में कोई दिक्कत नहीं होगा। नज़्म जदीद का का दौर किससे शुरू हुआ? तो ऑप्शन ए है हाली से, बी है जोश से, सी है गालिब से, डी है मीर से, ठीक है। नज़्म जदीद, जदीद का दौर नाम करके एक नज़्म है, ठीक है, तो उसको किसने शुरू किया था? तो ऑप्शन ए है अल्ताफ़ हुसैन हाली ने ही उसको शुरू किया था। नौवां सवाल है हमारा, अकबराबाद किस शहर का कदीमी नाम है? कदीमी कदीमी नाम कहते हैं पुराने नाम को, जैसे योगी जी नाम सबको उठा उठा कर पटक रहे हैं, देवबंद को देवरंद कर देंगे और गरीब रथ को बुलेट ट्रेन कर देंगे, और इसी तरह जो है वो सबको बोलू पुराना नाम है। गाजियाबाद को रामबाद कर देंगे, का है तो भाई पुरानका नाम था। उसी तरह जो है अकबराबाद जो शहर है इसका पुराना नाम का था। अब योगी जी खनिया मत सोच लीजिएगा, ठीक है। अकबराबाद जो है आगरा को अभी के दौर में आगरा कहा जाता है। नहीं, देखिए ऑप्शन ए है फैज़ाबाद का, बी है मुरादाबाद का, सी है आगरा का और डी है अलीगढ़ का।
तो अकबराबाद जो है उसका पुराना नाम आगरा था, पहले उसको आगरा कहा जाता था। अलीगढ़ देख के मत टिक कर दीजिएगा कि अलीगढ़ में आए तो सब अलीगढ़ का पूछेगा, वो एट स्टैंडर्ड के उर्दू नॉलेज का क्वेश्चन पूछता है सब। दसवां सवाल है हमारा, आफ्ताब का मुतज़ाद बताइए। आफ्ताब का मतलब होता है सूरज का डूब जाना, तो उल्टा क्या होगा भाई, सूरज का निकल जाना। अब उर्दू वर्ड नहीं मालूम है आपको तो बात तो समझ ही रहे हैं ना आप। आफ्ताब का मतलब होता है सूरज का डूब जाना और शम्स का मतलब होता है सूरज का उग जाना। तो ऑप्शन ए है चांद, बी है बदर, सी है खुर्शीद और डी है शम्स। तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सूरज का उग जाना इसका मतलब होता है और आफ्ताब का मतलब होता है सूरज का डूब जाना। ग्यारहवां सवाल है, अब्दुल हलीम शरर थे, मतलब अब्दुल हलीम शरर क्या थे, कौन थे, ये बताना है हमें। तो ऑप्शन ए है शायर थे, बी है गुलकार थे, सी है मौसीकीकार थे या डी है नाविल निगार थे। मौसीकीकार कहते हैं गाना गाने वाले को, जैसे नहीं देख रहे हैं आप बचपन का प्यार आजकल ट्रेंड कर रहा है, तो वो मौसीकीकार है। तो और डी है नाविल निगार, यानी वो नाविल लिखते थे। तो जो अब्दुल हलीम शरर थे वो नाविल लिखने वाले थे, नाविल लिखने वालों की लिस्ट में उनका नाम आता है, ठीक है। बी है, बारहवां सवाल है हमारा, ख्वाजा गरीब नवाज कहाँ पैदा हुए थे? ऑप्शन ए है ईरान में, बी है इराक में, सी है सऊदी अरब में और डी है अफ्रीका में। तो ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, जो ख्वाजा गरीब नवाज थे वो ईरान में पैदा हुए थे। तेरहवां सवाल है हमारा, इब्ने बतूता कौन था? ऑप्शन ए है शायर, बी है मुसव्विर, मुसव्विर कहते हैं तस्वीर बनाने वाले को, पेंटिंग बनाने वाले को। मोनालिसा पेंटिंग देखे हैं, उसको किसी न किसी ने बनाया होगा, उसी बनाने वाले को मुसव्विर कहा जाता है। यानी किसी भी पेंटिंग को अगर कोई बनाता है तो बनाने वाले को मुसव्विर कहा जाता है। मुसव्विर, तलफ़्फ़ुज़ सही कर लेंगे आप। सी है तारीख दां, तारीख दां का मतलब होता है कि हिस्ट्री के बारे में जानने वाला, उसको तारीख दां कहते हैं। डी है सयाह, सयाह का मतलब होता है जगह जगह घूम के चीज़ों को एक्सप्लोर करने वाला, यानी जगह जगह घूमेगा और चीज़ों को देखेगा और ऐश करेगा, जैसे मोदी जी कर रहे हैं आजकल के ज़माने में। कौन ऐसा देश नहीं है ससुरा नहीं घुमाए हो, साफ दिमाग खराब कर रख दिया है वो, उसी को सयाह कहते हैं, जगह जगह घूमने वाले को। तो इब्ने बतूता जो था एकदम पक्का टू कॉपी मोदी जी का था ये, ठीक है। मुझको लगता है मोदी जी भेष बदल लिए हैं, इब्ने बतूते भेष बदल के मोदी जी के रूप में आ गया है। वही सयाह था, वो जगह जगह घूमकर चीज़ों को एक्सप्लोर करता था और किताबों में लिखा करता था। चौदहवां सवाल हमारा, कोलकाता किस नदी के किनारे वाक़ है, यानी वो कौन सी नदी का किनारा है जिसके साइड में कोलकाता है भाई? तो ऑप्शन ए है ब्रह्मपुत्र, बी है हुगली और सी है जमुना और डी है गंगा। तो इसका आंसर हो जाएगा हुगली नदी के किनारे ये कलकत्ता वाक़ है, घुगली हुगली।
नेक्स्ट सवाल है हमारा, जिसको पंद्रहवां सवाल कहेंगे, खुद नविश्त से क्या मुराद है? खुद का मतलब होता है अपने और नविश्त का मतलब होता है लिखना। अब खुद नविश्त मतलब अपने से लिखा हुआ। ऑप्शन देखते हैं का का है। ऑप्शन ए है खुद की लिखी हुई, बी है किसी की ज़िंदगी के बारे में लिखी हुई, सी है दूसरों के बारे में खुद लिखी हुई और डी है ज़माने के बारे में लिखी हुई। तो ये सब बेकार है। ऑप्शन ए सही होगा आपका, खुद की लिखी हुई। खुद का मतलब खुद और नविश्त का मतलब लिखी हुई। खुद नविश्त खुद की लिखी हुई, बस। सोलहवां सवाल हमारा, अच्छा इंसान में अच्छा क्या है? तो देखिए अच्छा जो है एक सिफत है। अब इन सब को भी आपको बता देता हूँ मैं। इस्म क्या है? एक नाम है। जैसे ताजमहल हो गया नू, एगो नाम है, तो वो इस्म की कैटेगरी में आएगा। किसी भी नाम को इस्म कहते हैं और उस नाम की खासियत, मतलब अब ताजमहल है तो खूबसूरत से फेमस है। अब मोदी जी जैसा आदमी है तो जाइए ना गांव में कितना गाली दे रहा है सब उसको, तो वो गाली से फेमस है, तो बुराई उनकी सिफत हो गई है, ठीक है। तो इस मोदी जी नाम हो गया। मोदी के बारे में लोग से पूछिएगा तो बुराई करेगा, तो मतलब बुराई मोदी की सिफत है। और कलीमा जो अभी मैं बोल, जो भी बड़बड़ा रहा हूँ अभी, वो सब कलीमा है। और मोदी जी की जगह पर मैं अगर वो इस्तेमाल कर दूँ, साहेब इस्तेमाल कर दूँ, तो वो ज़मीर हो जाएगा, ठीक है, जो इस्म के जगह पर इस्तेमाल हो। तो यहाँ पर इंसान की अच्छाई को बता रहा है, ठीक है, वो कोई अच्छा इंसान होगा, दूसरा मोदी नहीं है, वो अच्छा इंसान होगा, तो ये अच्छा जो है ये एक सिफत हो जाएगा आपका। सत्रहवां सवाल है, ज़माना हाल किसे कहते हैं? तो देखिए सारे ज़माने को समझा देता हूँ। ऑप्शन ए है गुजरे हुए वक्त को। देखिए गुजरे हुए वक्त को ज़माने माजी कहते हैं। क्या कहते हैं? ज़माने माजी, माजी। बी को क्या कहते हैं? आने वाले वक्त को। तो आने वाले वक्त को मुस्तकबिल कहते हैं। यानी ज़माना ऐसे लिखा रहेगा, यहाँ पर माजी लिखा हो तो समझ जाइए पास्ट, पिछला ज़माना जो उन गुजर चुका है। और अगर यहाँ पर मुस्तकबिल लिखा हो तो समझ जाइए आने वाला है, जो अभी बहुत अच्छा दिन आएगा हम लोगों को, काहे टेंशन ले रहे हैं सब। कौन कौन लहसुन वायरस आ रहा है, फेविकॉल वायरस सुना हूँ मैं अभी। फिर सी है जारी रहने वाले वक्त को, यानी अभी जो चल रहा है उसको हाल कहते हैं, और जो गुजर चुका है माजी कहते हैं, और जो आने वाला है मुस्तकबिल कहते हैं। तो ऑप्शन सी है जारी रहने वाले वक्त को, यानी अभी करंट में जो चल रहा है, तो हाल का मतलब यही होगा ऑप्शन सी, जारी रहने वाले वक्त को।
अठारहवां सवाल है, सर सैयद अहमद खां का मज़ार कहाँ है? तो अभी मैंने ऊपर आपको बताया कि वो मर गए थे कहाँ पे, अलीगढ़ में। तो उनकी जाहिर सी बात है जहाँ मरेगा आदमी वहाँ ना दफनाएगा। अब कोई सऊदी में मर गया तो उसको उतना दूर से लेकर थोड़े ना आएगा, वहीं दफनाता है सब आजकल। बी है आगरा में, सी है दिल्ली में। देखिए दिल्ली में उनकी पैदाइश हुई थी, मुरादाबाद में ये सब मोहमल है, कुछ नहीं है, ये कुछ नहीं है। दिल्ली में वो पैदा हुए थे, अलीगढ़ में मर गए, ठीक है। जहाँ पैदा हुए, जहाँ मरे थे वहाँ दफना दिया गया अलीगढ़ में। उन्नीसवां सवाल है, लब से मुराद क्या है? तो लब से मुराद होंठ होता है, होंठ को लब कहते हैं। बीसवां सवाल है हमारा, ज़ईफ़ किसे कहते हैं? तो ऑप्शन ए है बूढ़े को, बी गरीब को, सी लाचार को और डी मजबूर को। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा आपका, बूढ़े को ज़ईफ़ कहते हैं या फिर ज़ईफ़ को बूढ़े कहते हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि यही पूछ देगा कि ज़ईफ़ को किसे कहते हैं, ठीक है, ये भी पूछ सकता है बूढ़े को उर्दू में क्या कहते हैं। तब आप ही नहीं कि आप मुड़ी खुजलाने लगिएगा, आप ज़ईफ़ पर टिक कर दीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन इसी तरह से तैयार करके जाना है, इधर उधर तनी मनी करके, जो मैं आपको समझाते चल रहा हूँ वीडियो के मिड में। इक्कीसवां सवाल है हमारा, मसीहुल मुल्क के खिताब से किसको नवाजा गया? यानी मसीहुल मुल्क नाम से एक खिताब है जो बादशाह या बड़े बड़े लोगों के तरफ से किसी की अच्छाई या बुराई के बिना पर उसको दिया जाता है या किसी क्वालिटी के बिना पर। तो जो मसीहुल मुल्क खिताब है ये किसको दिया गया था ये बताना है हमें। ऑप्शन ए है मुख्तार अंसार को, डी है बी है गांधी जी को, और सी है डॉक्टर जाकिर हुसैन को, और डी है हकीम अजमल खां को। तो ऑप्शन डी हमारा सही हो जाएगा, हकीम अजमल खां को जो है हकीमुल, ये क्या था, हम्म मसीहुल मुल्क का खिताब जो है हकीम अजमल खां को दिया गया था। सवाल नंबर बाईस है, सुभाष चंद्र बोस कहाँ पैदा हुए? सुभाष चंद्र बोस को कौन नहीं जानता है, वो कहाँ पे पैदा हुए थे ये कोई नहीं जानता है। ऑप्शन ए है कोलकाता में, बी है झारखंड में, सी है उड़ीसा में और डी है दार्जिलिंग में। तो ऑप्शन सी सही होगा, वो उड़ीसा में पैदा हुए थे। तेईसवां सवाल है, शेख सादी किस मुल्क के रहने वाले थे? अब कहिएगा शेख सादी कौन थे, तो ये एक फारसी के बहुत बड़े शायर हैं, बहुत बड़ी बड़ी किताबें इन्होंने फारसी में लिखी है, ठीक है। ऑप्शन ए है इराक में, बी है अरब में, सी है ईरान में और डी है तुर्की में। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, क्योंकि ये जो शेख सादी थे ये ईरान में पैदा हुए थे।
चौबीसवां सवाल है हमारा, लहीम शहीम किसे कहते हैं? लहीम शहीम, लहीम शहीम किसे कहते हैं? तो ऑप्शन ए है दुबला पतला को, ऑप्शन बी है मोटा को, और सी है सेहतमंद को, और डी है कमज़ोर को। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, जो एकदम हाथी गेंडा की तरह होता है उसको लहीम शहीम कहा जाता है। पच्चीसवां सवाल है और इस वीडियो का आखिरी सवाल है, कौन सा लफ्ज़ अलग है? यानी ऑप्शन ए में परचम, बी में फरेरा, और सी से अलम, और डी से नेज़ा। तो ये सब तो धातु नहीं है, ये कपड़ा का होता है, ये भी कपड़ा का, और ये एक नाम है। और ये जो नीज़ा है ये धातु का होता है, मेटल का होता है। नेज़ा का मतलब होता है तलवार। तो इस सब तीनों से अलग है क्योंकि ये तीनों जो है ये फाइबर है, यानी ये कपड़े हैं, कपड़े का बना हुआ है, जो भी बनाया हुआ है डिज़ाइनिंग करके। लेकिन ये जो है ये लोहा का डिज़ाइन करके बनाया है। तो कपड़ा में लोहा में फ़र्क न होता है भाई। तो तीनों कपड़ा एक जैसा और एगो लोहा एक जैसा। तो नीज़ा वाला लफ्ज़ जो है ये अलग है, ये मेल नहीं खा रहा है। जैसे शहर का लोग सीबीएसई वाला बिहार बोर्ड वाला तनको मैच नहीं खाता है, सब खाली चाय पावरोटी खा के गोरा है सब। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, नीज़ा। तो नीज़ा पर टिक कर दीजिएगा। और अगर अच्छा लगता है तो बने रहिए, और भी वीडियोज लेकर आएंगे हम, जिसमें पूरा खींच खाँच कर रख देंगे, निचोड़ के निकाल देंगे उर्दू को अंदर से हम। काहे समझ रहे हैं आप? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थुंक थुंक थैंक यू।